Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ SCBA के बारे में, यानी Self-contained Breathing Apparatus. ठीक है, Self-contained Breathing Apparatus से ही आपको समझ आ गया होगा कि ये ब्रीथिंग के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब सांस लेने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि सारे इक्विपमेंट्स रहते हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स जो रहते हैं वो बॉडी प्रोटेक्शन के लिए ही रहते हैं। उससे हम खुद को अगर चोट लगने वाली हो तो बचा सकते हैं। और जो breathing apparatus है वो भी एक बहुत बड़ा इक्विपमेंट है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट में अगर गिने तो। ये एक ऐसा इक्विपमेंट है जो कि लाइफ सेविंग इक्विपमेंट बोला जाता है, क्योंकि जब भी अगर oxygen की कमी फील होती है तो हम अगर इस इक्विपमेंट का यूज़ करें तो हम बच सकते हैं, हम इजीली सांस ले सकते हैं। ठीक है, तो अब इसको हम कब कब यूज़ करते हैं इनके बारे में आपको बताऊंगी। तो जो Self-contained Breathing Apparatus है वो एक रेस्पिरेटरी डिवाइस कहलाता है, क्योंकि इसके अंदर जो है क्या होता है, compressed air रहती है जो कि ब्रीथ मतलब oxygen डिलीवर करता है और ब्रीथेबल बन जाता है। ठीक है, ये किस कौन यूज़ करता है, firefighters इसे यूज़ करते हैं, rescue workers इसे यूज़ करते हैं, और कोई भी पर्सन जब भी अपने वर्क प्लेस पे अगर कन्फाइंड स्पेस में वर्क करने जा रहा होता है तो वो भी इसे यूज़ कर सकता है। कि ऐसे एरिया में यूज़ किया जाता है जो जहाँ ज़्यादा डेंजर हो और लाइफ सेविंग की लाइफ सेविंग जो है वो खतरे में हो, मतलब लाइफ सेविंग करने के लिए इसे हम यूज़ करते हैं। ठीक है, इसे हेल्थ और लाइफ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ पाए, कोई नुकसान ना होने पाए, उसके लिए हम इसे यूज़ करते हैं। ठीक है, Self-contained Breathing Apparatus जो है उसे compressed air breathing apparatus भी बोला जाता है, यानी CABA। ठीक है, SCBA और CABA same चीज़ होती है। ठीक है, तो रेस्क्यू टीम कब इसे यूज़ करती है, जैसे कि मान लीजिए आग लगी है, ठीक है, अभी अंदर कितने लोग फंसे हैं वो देखने के लिए जाना तो पड़ेगा ना। तो आपको पता है जब आग लगती है तो कितना स्मोक होता है जिसकी वजह से दम घुट जाता है। तो अगर जब भी रेस्क्यू टीम या कोई भी फायर फाइटर इसे यूज़ करता है तो वो इजीली अंदर जा पाएगा और लाइफ सेविंग कर पाएगा। ठीक है, तो और कन्फाइंड स्पेस में क्यों यूज़ किया जाता है, क्योंकि कन्फाइंड स्पेस में भी तो oxygen कम होता है ना, तो वो लोग भी इसे यूज़ करते हैं ताकि वो oxygen ईजीली ले सकें। ठीक है, ये SCBA के पार्ट होते हैं। एक cylinder रहता है, cylinder के ऊपर एक वॉल्व लगी रहती है, cylinder valve बोलते हैं जिसे। बैक प्लेट रहती है ताकि आप cylinder को इजीली कैरी कर सके। हार्नेस असेंबल रहता है वहाँ पे कि जिससे आप अगर उसको कैरी करते हैं अपनी पीठ पर तो आप इजीली उसे पीठ पर पहन सकें। ठीक है, हाई प्रेशर हॉज रहता है इसमें, लो प्रेशर हॉज रहता है, प्रेशर गॉज रहता है।
जिससे कि आपको प्रेशर पता चलता रहे कि अभी इसमें इतना प्रेशर है। उसके बाद प्रेशर एक एक रिड्यूसर रहता है, pressure reducer जिसे बोलते हैं, और वार्निंग वेसल रहता है, वार्निंग देता है वो। जब भी प्रेशर कम हो रहा होता है, डाउन हो रहा होता है, तो वो वार्निंग देता है कि प्रेशर जो है वो डाउन हो रहा है। ऑफ फेस पीस रहता है जो कि फेस मास्क कहलाता है, ठीक है। अब देखिए फेस मास्क इस तरीके से इसमें कनेक्ट रहता है, यहाँ शो हो रहा होगा। तो जब आप इसे पहन लेते हैं तो आप oxygen ईजीली ले सकते हैं। इस तरीके से फेस मास्क का डायग्राम रहता है, इसमें साइड ग्लास लगे रहते हैं, इनर मास्क रहता है, air intake, air outlet, exhalation valve, ठीक है, बोनेट और ये टॉपलेस, ये सारी चीज़ें इसमें रहती हैं, जिससे क्या है आप मास्क भी अपने फेस पे इजीली लगा सकें और वो कोई आपको मतलब अनकंफर्टेबल फील ना करे। इस तरीके से ये बना होता है कि आप इजीली इसे पहन सकें और oxygen लेने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। अब इस बात करेंगे इसके मेंटेनेंस की, तो इसका मेंटेनेंस करना भी तो ज़रूरी है ना, जिससे कि अब नेक्स्ट टाइम जब भी आप इसे यूज़ करें तो ये पूरा मतलब यूज़ करने के लिए कैपेबल हो, है ना। ऐसा तो नहीं आपने यूज़ करके इसको रख दिया हो तो आप यूज़ ना कर पाएँ उसके बाद दोबारा से। तो सारी चीज़ें हमें मेंटेनेंस करके रखनी होती हैं। जब भी आपने इसे एक बार यूज़ में ले लिया है तो इसके अंदर कंप्रेस compressed air यानी कि oxygen कितना है इसमें उसको चेक करना। अगर उसकी मतलब मान लीजिए आग लगी थी, आप वहाँ लेके गए हैं तो मान लीजिए कुछ बर्न हो गया हो या से निशान आ गए हो तो उसे पेंट करना और फिर उसकी रेगुलर टेस्टिंग करना, मतलब रेगुलरली मेंटेन मेंटेनेंस करना। इसका एक हाइड्रोलिक टेस्ट होता है जो कि जहाँ से बन के आता है वहीं चेक किया जाता है। तो उस पर मेंशन रहता है कि इसका हाइड्रोलिक टेस्ट इस समय किया गया था, तो वो आपका एज अ करंट डेट और एक्सपायरी डेट का काम करता है, ठीक है। अगर आप मेंटेनेंस करेंगे तो उससे ये रहेगा जब भी आपको नेक्स्ट टाइम यूज़ में लेना हो तो आप उसे यूज़ में ले सकते हैं विदाउट कोई प्रॉब्लम आए। पर अगर आपने यूज़ करके उसे रख दिया और मेंटेनेंस नहीं किया तो जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप उसे यूज़ में नहीं ले पाएंगे। तो मेंटेनेंस करना बहुत ज़रूरी होता है SCBA का। कैरी करना इसको थोड़ा कम इजी होता है, पर इसीलिए इसकी बैक प्लेट दी जाती है ताकि आप सिलेंडर को इजीली कैरी कर सकें। और उसके बाद जब भी कोई रेस्क्यू करता है या firefighters रहता है उसके पास ये होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे वो oxygen ईजीली ले पाए और अंदर फंसे हुए लोगों की जान बचा पाए, ठीक है। तो SCBA जो है मतलब यानी कि breathing apparatus जो है वो एक बहुत अच्छा इक्विपमेंट है, लाइफ सेविंग इक्विपमेंट भी इसे बोला जाता है, क्योंकि वो oxygen प्रोवाइड करता है, ब्रीथेबल बनाता है आपको किसी भी सिचुएशन में, कोई भी डेंजरस जगह पे। जैसे कि कन्फाइंड स्पेस की ही बात करें तो कन्फाइंड स्पेस क्या रहता है, उसमें भी oxygen जो है ईजीली अवेलेबल नहीं होता है। तो अगर आप breathing apparatus लेके अंदर जाते हैं कन्फाइंड स्पेस में वर्क करने के लिए तो आप इजीली वर्क कर सकते हैं। और इसमें प्रेशर गेज तो दी ही रहती है कि जिससे कि कभी भी अगर प्रेशर डाउन हो रहा हो तो वो इंडिकेट कर देता है, यानी कि।
जो वार्निंग वेसल रहती है वो बता देती है कि जो oxygen है उस, जो भी आप oxygen ले रहे हैं उसका जो प्रेशर है वो अभी डाउन हो रहा है, तो आप अलर्ट हो जाएं। ठीक है, तो इसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि ये इजीली आप oxygen इससे ले सकें और दूसरों की लाइफ भी बचा सकें और अपना जो वर्क कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए कन्फाइंड स्पेस में, तो आप इजीली वर्क कर सकें। तो आज मैंने आपको बताया SCBA के बारे में, जैसे कि और जो इक्विपमेंट्स रहते हैं पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, उनकी तरह SCBA भी एक बहुत अच्छा इक्विपमेंट है। ठीक है, तो जब भी कोई भी ऐसे काम पे जा रहा है जो जहाँ oxygen जो हो वो लेस हो, तो इसका यूज़ आप कर सकते हैं। ठीक है, सो आज मैंने आपको SCBA के बारे में बताया, ये बहुत ही यूज़फुल इक्विपमेंट है। So thank you.